नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। जैसे कि अभी आप सभी जानते हैं कि यूनिफाइड पेंशन स्कीम आई थी, आपकी नई पेंशन स्कीम आई थी, इसको लेकर के पक्ष ने भी बहुत कुछ कहा, विपक्ष ने भी बहुत कुछ कहा। ठीक है, अब यहाँ पर एक और बड़ा बदलाव किया गया है, पेंशन से जुड़ा हुआ है, जो कि है Pension Form. यहाँ पर पहले आपके नौ अलग अलग फॉर्म आते थे पेंशन को लेकर के, लेकिन अब सरकार ने सबको कंबाइन कर दिया है और कंबाइन करके एक फॉर्म बना दिया है जिसका नाम है सिक्स ए फॉर्म। ठीक है, अब जो भी सरकारी कर्मचारी है पेंशन से संबंधित फॉर्म भरना चाहते हैं तो उनको सरलीकृत किया गया। पहले क्या था, बहुत सारी हार्ड कॉम्प्लिकेशंस आते थे फॉर्म भरने में, ठीक है, कई अलग अलग फॉर्म साथ में भरने पड़ते थे, कभी कभी छः छः फॉर्म भरने पड़ते थे पेंशन के लिए। लेकिन अब क्या है, आपका एक फॉर्म हो गया, अब वही आपको एक फॉर्म भरना है और वो आसानी से आप खुद ही भर सकते हो, इसलिए सरकार ने ये कदम उठाया है। आप समझ लेते हैं कि क्या-क्या इसमें बड़े बदलाव किए गए हैं, ये महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और SanskritiIAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, हर एक पॉइंट पर हम यहाँ पर डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। बाकी आपकी इस पर क्या राय है मैं अवश्य जानना चाहती हूँ। ये जो सिक्स ए फॉर्म आया है ये वाकई क्या सरकारी कर्मचारियों की मदद करने वाला है या इसने चीजों को और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेट कर दिया है। चलो देख लेते हैं भाई न्यूज क्या थी। न्यूज है centre to unveil new simplified pension application form for retiring employees. ठीक है, चलो आगे देखते हैं। तो केंद्र सरकार के कर्मचारियों को अब Pension Form भरने में आसानी होगी, ठीक है, क्योंकि उन्होंने नौ अलग-अलग फॉर्म को क्या किया है, Form 6A में मिला दिया है। ठीक है, केंद्रीय मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसको लॉन्च किया। फॉर्म भरने में अब आसानी होगी। नए एकीकृत फॉर्म को इस तरह बनाया गया है कि आपको जो ऑप्शन चूज करना है, जिस भी सेक्टर के लिए चूज करना है, जो भी वहां पर चीजें फिल करनी है, डायरेक्ट मेंशन होंगी और आपको बस टिक करना है। पूरी प्रक्रिया सुव्यवस्थित होगी और इसे भरने में समय भी बहुत कम लगेगा। अब अनेक फॉर्म को संभालने का झंझट भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि अब क्या है, सिंगल एक फॉर्म है, ऐसे आपको छह सात फॉर्म एक साथ रखने पड़ते थे। ये यूजर फ्रेंडली फॉर्म में लाखों वरिष्ठ नागरिकों को लाभ मिलने वाला है। आगे बात कर लेते हैं। अब फॉर्म सिर्फ इकलौता होगा जो इस तरीके का कुछ आपको दिखाई देगा। यहाँ पर printer number, copies, print language, method page, ये सारी चीजें, फ्रॉम बैंक रिपोर्ट, इस तरीके की आपकी पूरी Form 6A की चीजें यहाँ पर आने वाली हैं। आगे बात कर लेते हैं। नया Form 6A केंद्र सरकार के उन सभी कर्मचारियों के लिए भविष्य या E H R M S portal पर उपलब्ध होगा। तो जो भी ये फॉर्म है आप फिल करोगे, ये आपको पोर्टल पर दिखाई दे जाएगा। तो भविष्य पोर्टल जो है उस पर आप इसे देख सकते हो। सेवानिवृत्त कर्मचारियों के लिए पेंशन आवेदन Form 6A में नौ फॉर्म प्रारूपों को एक साथ मिला दिया गया है। इसमें कौन-कौन से प्रारूप एक साथ आए हैं, तो इसमें फॉर्म 6 8 4 3 ए प्रारूप, प्रारूप वन, प्रारूप नाइन, एम एफ ए और जीरो ऑप्शन फॉर्म शामिल हैं आपके। आगे देख लेते हैं।
किन कर्मचारियों को इसका लाभ मिलेगा? तो जो आपके दिसंबर 2024 में रिटायर हो रहे हैं वो इस फॉर्म का सिर्फ यूज कर पाएंगे, पुराने नहीं, जो अभी दिसंबर 2024 में रिटायर होंगे सबसे पहले उनको अब इस बार ये वाला फॉर्म दिया जाएगा। ठीक है, बात करते हैं भविष्य पोर्टल की। भविष्य पोर्टल पेंशन और pensioners वेलफेयर डिपार्टमेंट की एक पहल है। ठीक है, यहाँ पर क्या होता है कि ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि रिटायर होने वाले कर्मचारियों को रिटायरमेंट के दिन ही सभी बकाया भुगतान कर दिया जाए, यानी कि कोई भी उनकी राशि सरकार अपने पास रखना नहीं चाहती है। अभी क्या होगा, पोर्टल पर आपकी सारी जानकारी होगी, आप सब कुछ उसमें फीड कर दोगे, जो जानकारी आपके आगे तक के लिए रहेगी। अगर कोई भी फ्यूचर में दिक्कत होती है तो जस्ट आपको अपना आईडी नंबर डालना है और आपका फॉर्म ओपन होकर के आ जाएगा। जो आप उसमें चेंजमेंट कराना चाहते हो वो भी हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे आ जाते हैं। E H R M S क्या है? तो E H R M S को electric human resources management system के रूप में जाना जाता है। इसमें सरकारी कर्मचारियों के सर्विस रिकॉर्ड सहित अन्य विवरण होते हैं और इसी की मैं बात कर रही थी कि उनका जितना भी सर्विस रिकॉर्ड रहा है, जो भी चीजें रही हैं, सारा कुछ उसमें आपका कंपाइल होगा। यानी कि सरकार क्या कर रही है, ये पेपर वाला जो झंझट है ना उसको खत्म कर रही है, पेपरलेस वर्क उसको करना है, हर चीज डिजिटल करनी है ताकि कहीं कोई गड़बड़ी ना हो सके। कई बार क्या होता है, फॉर्म कहते लोग खो गया मेरा फॉर्म, तो अब दिक्कत नहीं होगी, आपके पोर्टल पे फॉर्म है, आप जाकर के देख लो, आपका सारा रिकॉर्ड सरकार के पास है। ठीक है, पेंशन की पूरी प्रक्रिया को पेपरलेस बनाने में ये काम करने वाला है। और यही मैं कह रही थी कि सरकार चाहते हैं कि इस सिस्टम के तहत पेंशन और अन्य रिटायरमेंट बेनिफिट की पेंशन पेमेंट जो है उसकी मंजूरी दे दी जाएगी। सारी चीजों को ऑनलाइन निगरानी की जाएगी कि हमें भाई पता है कि हाँ तुम्हारी ये पेंशन इतनी जा रही है। इस प्रणाली के जरिए आप अपना ई पी पी ओ जो आपका पेपर है बेसिकली उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। शांति से अपने समय का आनंद ले बुजुर्ग। अब क्या है, उनको बार बार जैसे ये सुधार हुए हैं, अब सुधार से क्या होता है, पहले उनको बार बार सरकारी दफ्तर जाना पड़ता था, चीजों को देखना पड़ता था। यहाँ पे सरकार कह रही है अब आप रिटायर हो गए हो, बूढ़े हो गए हो, आराम से घर में रहो, शांति से रहो, आनंद लो अपने इस जीवन का, आपको बार बार हमारे यहाँ चक्कर काटने की जरूरत नहीं है। ये सुविधा को हम आगे तक लोगों को पहुंचाएंगे ताकि उनको मानसिक स्वास्थ्य शांति जो है वो उनकी बनी रहे। पेंशन से जुड़े कुछ पुराने फॉर्म की बात करें तो यहाँ पर सेवानिवृत्त कर्मचारियों के लिए पेंशन आवेदन Form 6A में 9 फॉर्म प्रारूप मिल गए हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताया है। इसमें फॉर्म 6 8 4 3 ए प्रारूप 1, प्रारूप 9, M F A 0 option form शामिल है। ई पी एफ खाते में पेंशन पाने के लिए फॉर्म 10 डी भरना होता है। ये कर्मचारी भविष्य निधि संगठन जारी करता है आपका। आगे देखते हैं, पेंशन भोगी की मृत्यु के बाद उसके पति या पत्नी को अदाकर्ता बैंक में मृत्यु प्रमाण पत्र जमा करना होता है। अगर पेंशन भोगी और उसके पति या पत्नी का संयुक्त खाता नहीं है तो फॉर्म 14 यहाँ पर भरना होता है। पेंशन के आवेदन के लिए लाभुक के पास ये दस्तावेज होने चाहिए। क्या दस्तावेज हैं? तो bank account number, Aadhaar number, mobile link number, विकलांग, एचआईवी पॉजिटिव, वृद्धा, विधवा से संबंधित विभाग का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए और वार्ड पार्षद का अनुशंसा पत्र आपके पास होना चाहिए। ठीक है, लास्ट में आप सभी के लिए एक प्रश्न हो जाता है कि हाल ही में सरकार ने सेवानिवृत्ति कर्मचारियों के लिए कौन सा Pension Form जारी किया है? टेन डी, फोर्टीन, सिक्स ए या फिर इनमें से कोई नहीं? आप सभी मुझे कमेंट में आंसर जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.